व्हाट्सअप गाइज, मैं हूं महेश, आप देख रहे हैं Sistech Banna। फिर से एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज, अगर आप Realme 9 Pro series को लेकर थोड़ा सा भी एक्साइटेड है तो आप लोगों के लिए एक बहुत ही तगड़ी न्यूज़ आज इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं। देखो, पहली चीज़ तो ये है कि Realme 9 Pro series जो है वो 15 फरवरी को इंडिया में लॉन्च होने वाली है। मतलब Realme की तरफ से ये ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है। अब यहाँ पर बेसिकली दो स्मार्टफोन लॉन्च होंगे, एक होगा Realme Pro और दूसरा होगा Pro Plus। Realme Pro Plus को लेकर कल मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया, अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर चेकआउट कर लेना। ऑलमोस्ट सारे स्पेक्स को मैंने कवर किया है, हालांकि कुछ छोटे मोटे स्पेक्स रह गए थे जिनके बारे में आज इस वीडियो में बात कर लेंगे। लेकिन जो सबसे बड़ी अपडेट है जिसके लिए आज इस वीडियो बना रहा हूँ, जो आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ हो सकती है, वो ये है कि भाई पहले ऐसा बोला जा रहा था कि Realme 9 Pro और Pro Plus दोनों के अंदर डिस्प्ले में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होगा। Realme 9 Pro का जो डिस्प्ले होगा वो IPS LCD panel होगा और लीक्स काफ़ी ऐसा सजेस्ट भी कर रहे थे। ट्विटर के ऊपर काफ़ी सारे ऑथेंटिक लीक थे जो ये सजेस्ट कर रहे थे कि Realme 9 Pro जो होगा वहां पर IPS LCD panel होगा 120 हर्ट्ज का। लेकिन गाइज मैं आपको बता दूं कि दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपको सुपर AMOLED panel देखने को मिलेगा। जो Realme 9 होगा वहां पर 120 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा और जो Realme 9 Pro Plus होगा वहां पर आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये चीज मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ में कैसे बोल रहा हूं। तो गाइस देखो, 16 तारीख को इंडिया में लॉन्च होने वाला है, बट 15 फरवरी को ग्लोबल लॉन्च है, ये चीज़ भी आप जानते हैं। तो ग्लोबल लॉन्च से पहले इस डिवाइस का जो UNBOXING है, मतलब प्रो और प्रो प्लस दोनों का जो UNBOXING है वो एक फॉरेन यूट्यूब चैनल के ऊपर जो है लीक हो चुका है। The box नाम से एक फॉरेनर यूट्यूब चैनल है जिन्होंने Realme 9 Pro और Pro Plus दोनों का जो UNBOXING वीडियो है वो लीक कर दिया है, जहां से उन्होंने क्लियरली ये मेंशन कर दिया है कि दोनों डिवाइस में क्या स्पेक्स आपको मिलने वाला है। अब लॉन्च से पहले फोन की UNBOXING लीक होना कोई बड़ी बात नहीं है, पहले भी काफी बार ऐसा हो चुका है। अब ये जानबूझकर हुआ है या फिर हाइप बनाने के लिए हुआ है इसका तो मुझे कोई आइडिया नहीं है, बट जो भी हुआ है अच्छे के लिए हुआ है, एटलीस्ट हमको स्पेक्स का आइडिया तो हो गया। अब देखो, ग्लोबल वेरिएंट है, इंडिया के अंदर ये डेफिनेटली थोड़े बहुत चेंजेस के साथ में आएगा। लेकिन अगर आप Realme के प्रीवियस रिकॉर्ड को देखें, जो डिवाइस ग्लोबल लॉन्च होते हैं वो इंडिया के अंदर ज्यादा चेंजेस के साथ में नहीं आते, तो उसी के बेसिस पर ये चीज कंफर्म हो सकती है। अब इस UNBOXING के बेसिस पर और प्रीवियस लॉन्चेस के बेसिस पर मैं ये चीज आपसे बोल सकता हूं कि ऐसे बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपको इंडिया के अंदर भी 120 हर्ट्ज के AMOLED panel ही देखने को मिलेगा Realme 9 Pro के अंदर। और ये चीज थोड़ी सी और ऑथेंटिक इसलिए हो जाती है कि गाइस देखो, Realme 9 Pro जो होगा वो अंडर 20,000 देखने को मिलेगा और जो Pro Plus होगा उसका जो प्राइस होगा वो 22-23 हज़ार के आसपास होगा, ऐसा बताया जा रहा है। तो स्पेक्स वाइज काफी ज्यादा डिफरेंस है और ऑब्वियसली जो प्राइस पॉइंट है वहां भी आपको लगभग 3-4 हज़ार का जो डिफरेंस है वो देखने को मिलेगा। तो ऐसा हो सकता है कि इसी प्राइस डिफरेंस को बैलेंस करने के लिए Realme यहाँ पर आपको एक AMOLED panel दे दे। हालांकि वीडियो को अगर आप देखोगे तो उन्होंने खुद डिस्प्ले के बारे में एक चीज बोली है कि जो Realme 9 Pro का डिस्प्ले होगा 120 हर्ट्ज वाला, वहां पर आपको जो क्वालिटी है वो इतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती, डिस्प्ले इतना ज्यादा ब्राइट नहीं मिलता compare to Realme 9 Pro Plus। आप खुद जाकर चेकआउट कर सकते हैं, वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाकी स्पेक्स की अगर बात करें तो ऑलमोस्ट सेम से देखने को मिलेंगे जो ग्लोबल वेरिएंट में थे।
लाइक 9 प्रो के अंदर जो कैमरा होगा वो ट्रिपल कैमरा सेंसर होगा, प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का होगा, इसके अलावा 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो होगा। फ्रंट में वही 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा रहने वाला है। बैटरी 5000 mAh की देखने को मिलेगी और इंडियन वेरिएंट के अंदर आपको 33 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाएगा। इसके अलावा एक और चीज यहाँ पर कंफर्म हो चुकी है कि दोनों डिवाइस आपको लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ में देखने को मिलेंगे। आउट ऑफ the box आपको एंड्रॉइड 12 देखने को मिलेगा जो कि Realme UI 3.0 के साथ में आएगा। तो सॉफ्टवेयर वाइज भी एक काफी अच्छी चीज हो जाती है इस स्मार्टफोन सीरीज के साथ में। इसके अलावा एक और चीज यहाँ पर इन्होंने ऐड करी है कि जो प्रो प्लस वेरिएंट होगा वहां पर आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग का जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएगा। जो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का ऑप्शन है वहीं से आप हार्ट रेट मॉनिटरिंग भी कर पाएंगे। तो एक अच्छी टेक्नोलॉजी यहाँ पर Realme ने थोड़ा सा इंट्रोड्यूस किया है। इसके अलावा डिज़ाइन वगैरह के अंदर भी काफ़ी सारे चेंजेस किए हैं। लाइट अगर आपने देखा हो तो जो Realme Pro Plus है उसका एक वेरिएंट ऐसा भी होगा जहाँ पर आपको लाइट शिफ्टिंग डिज़ाइन देखने को मिलेगा। तो एग्जैक्ट वैसा तो नहीं होगा जैसे Vivo V23 के साथ में था, बट हाँ काफ़ी सिमिलर सी चीज़ आपको देखने को मिलेगी। सो ग्लोबल वेरिएंट के कंपेरिजन में इंडियन वेरिएंट में आपको ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे, ऐसे बहुत ज़्यादा चांसेस हैं क्योंकि Realme का ट्रैक रिकॉर्ड आप जानते ही हैं। अब ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ में शेयर करी है इससे आप एक लीक ही मान के चलो जब तक कि डिवाइस का लॉन्च नहीं होता है। मे बी इंडिया के अंदर थोड़ा बहुत चेंजेस के साथ में देखने को मिल जाए और हो सकता है सेम टू सेम वेरिएंट आपको इंडिया में देखने को मिल जाए। तो ये तो जब लॉन्च होगा तभी पता चलेगा। फिलहाल के लिए जो इन्फॉर्मेशन थी मुझे लगा कि आप लोगों के साथ में शेयर करनी चाहिए, इसी वजह से मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। I hope आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि Realme 9 Pro Plus और Pro के बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मैं आगे भी आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूँ। और अगर किस्मत साथ रही तो भाई UNBOXING भी जरूर से लेकर आएंगे और एक बेटर कंपेरिजन भी आपको देखने को मिलेगा। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। I see you guys in the next video.